स्क्रीन पर आपको गंगा नदी नज़र आ रही है। गंगा नदी प्रयागराज से होते हुए बनारस की तरफ जा रही है। प्रयागराज से बनारस एक रास्ता भी आता है, उस रास्ते के बीच में Bhadohi ज़िला पड़ता है। Bhadohi ज़िले में एक गांव आता है जिसका नाम है Sitamarhi, ग्राम सभा नारेपार। जब हम नदी की बात करते हैं, नदी के साथ नाव जुड़ी होती है, पीपे के पुल जुड़े होते हैं, वहाँ पे पुल है और जुड़े होते हैं कुछ नाव चलाने वाले मल्लाह। और नदी से जुड़ा ये भी होता है कि कुछ लोग नदियों में डूब जाते हैं, क्राइसिस जुड़े होते हैं और कुछ लोग उन्हें बचाते हैं। आप लोग गोताखोरी का काम करते हैं, है ना?
हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ सर।
जो भी डूब जाता है उन्हें बचाने का काम करते हैं। सब gotakhor हैं लगभग सभी, कुछ सीख रहे हैं, कुछ कुछ प्रोफेशनल हैं थोड़े से।
लगभग हाँ कुछ हाँ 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 कुछ पर्सनल है कुछ सीख में है हाँ।
हाँ हम्म। आप सबसे सबसे बुजुर्ग कौन है यहाँ पे, सबसे ज़्यादा कौन? आप हैं।
हम हम भोलानाथ सिंह बोल रहे हैं लथे भोलानाथ सिंह उर्फ लथेरन।
आपका नाम क्या है? आपसे शुरू करते हैं ना। हाँ। अच्छा भोलानाथ जी, ये बताइए, जैसे अ, अपने अपने काम, कोई पूछता है बाहर से कि भोलानाथ हमारा नाम है, कोई पूछता है क्या करते हो, तो आप क्या बताते हैं?
हाँ हाँ। हम बताते हैं यही कि हम बालू का काम करते हैं और मछली वगैरह पकड़ लेते हैं उसमें जीवन यापन हो जाता है हमारा।
हम्म। ऐसे
और हमारे पास कोई दूसरा व्यवसाय रोज़गार नहीं है।
gotakhor का नहीं बताते कि हम gotakhor हैं?
gotakhor तो ऐसे सब लोग जानते ही हैं मतलब अपने एरिया में अक्सर सब यही जानते हैं gotakhor हैं।
हम्म।
यहाँ तक कि चौकी और थाने पर हमारा नाम और मोबाइल नंबर सब ऐड है।
अच्छा, तो ऐसे तो पुलिस संपर्क करती होगी फिर आपसे, कहीं कोई ऐसी दुर्घटना हो जाती होगी?
हाँ। हाँ हाँ हाँ। कहीं हम कहीं भी हाँ तो पुलिस संपर्क करती है हमसे।
हाँ।
हाँ इसमें हमको डीएम साहब एक लाश निकाला उसमें डीएम साहब आए यहाँ पर उस समय हम लोग तीन लोग थे उस लाश को निकालने में।
हम्म। हम्म।
तो डी और उसमें बारह पंद्रह साल से बारह पंद्रह साल से ये काम कर रहे हैं और इसमें हमको कोई गवर्नमेंट सुविधा से कुछ हमको लाभ नहीं मिला।
कब से आप ये काम कर रहे हैं? हम्म। हम्म। अच्छा, ये बताइए कि कितना क्या, जैसे देखिए आपदा है, लेकिन आप लोगों का इतना मेहनत भरा काम भी है, तो अब उसमें क्या पैसे की बात की जाए, लेकिन आप घर भी चलाना है ना, तो आपका काम भी है ये, तो कितना क्या पैसा मिल जाता है एक, जैसे किसी की जान बचा ली अगर तो उसका कुछ अलग होगा, है ना, और किसी की लाश निकाली तो वो प्रशासन की तरफ से होगा।
हाँ। हाँ हाँ तो इसमें ऐसा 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 है सर जी कि हम इसमें पैसे का मांग अपने से नहीं करते हैं।
अच्छा,
उसमें अगर खुशी से सौ दो सौ कोई दे दिया तो उसको ले लेते हैं इनकारते नहीं हैं। अपने से हम न मांग करते हैं और न तो हमको अपने से हमारे मांगने पर उतना हमको कोई देने वाला है।
ये तो बड़ा रिस्क भरा काम है ना, तो जैसे ज़्यादा रिस्क होता है जिस चीज़ में उसकी ज़्यादा आय होनी चाहिए ऐसा।
रिस्क वाला है। आय आय होनी चाहिए लेकिन उसमें हमारा कोई सुविधाजनक बात नहीं है। इसमें हमको बल्कि इसमें आवास बोल कर के डीएम साहब आवास तीन जन को दिए थे हमको अभी तक आवास नहीं मिल सका।
आवास के लिए कहा था डीएम साहब ने, कब की बात है?
हाँ स्वयं स्वयं डीएम साहब बोले थे ए, आज तीन दूसरा तीसरा साल है।
तीन साल पहले डीएम साहब ने कहा था आवास देंगे।
मतलब दूसरा हाँ दो साल तो हो गया तीसरा।
क्या नाम है डीएम का?
ओ हाँ राजेंद्र प्रसाद उस समय हाँ राजेंद्र प्रसाद डीएम उस समय थे हमारे भद ज्ञानपुर से।
राजेंद्र प्रसाद जी ने कहा। हम्म।
उस समय जब मैं लाश निकाला था उस समय वो फ़िलहाल मौके पर आ गए थे। तो हमारे पत्रकार हैं महादेव शुक्ल जी वही उनसे बोले थे तो बोले इन इनके लिए कुछ आवास और अगर ज़मीन नहीं है तो इनके लिए ज़मीन भी मिलेगी आवास बनाने हेतु।
हम्म। अच्छा, पहले थोड़ा सा इन दुर्घटनाओं से जुड़ी बात कर लेते हैं, फिर थोड़ा सा और आपके जीवन को समझने की कोशिश करेंगे, है ना?
हाँ। ठीक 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 ठीक।
कितनी क्या दुर्घटनाएं हो जाती हैं करीब, अंदाज़ा कोई? वैसे आंकड़ों में क्या ही जाएं, लेकिन हम्म।
आंकड़ों में साल में चार छः भी हो जाता है और भगवान न करे कभी कभी एक भी नहीं होता है तो हो एक भी एक साल में नहीं हुआ तो बहुत अच्छा हम लोग समझते हैं।
हम्म। अच्छा।
किसी की जान जाना इस इसमें बहुत अच्छी बात नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन खुदा के खुदा न खास्ता कभी चार छः हो जाता है कभी दस बारह की संख्या में साल में हो जाता है।
हम्म।
ऐसा होता है यहाँ पे।
आपसे पहले भी देखिए ये सब कोई दर्ज नहीं होते होंगे ये सब काम, है ना? बस थाने में लिखा है कि ये हैं और ये निकालते हैं।
हाँ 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 हाँ।
तो आपसे पहले भी कोई और करता रहा होगा ये काम?
अब हमारे हमारे पहले माझी लोग हैं उसमें इनका पिताजी है वो निकालते थे उसके बाद हम दो ही निकालने वाले हैं उसके बाद इसके पिताजी तीन हुए ये उनके दोनों लड़के हैं बाकी रिस्क मतलब हमारे ऊपर रहता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
पहले ये लोग क्या है मोबाइल वगैरह इन लोगों के पास रहता ना है पुलिस में अगर कोई दुर्घटना ऐसा हुआ तो पहले हमारा नाम वहाँ और नंबर ऐड है हमारे पास ही आता है।
बाकी जगहों पे हाँ। अच्छा, देखिए बाकी जगहों पे जैसे हम जानते हैं तो वहाँ के स्थानीय काम समझते हैं, जैसे कहीं सिंदूर की डिब्बी बन रही, कहीं बिंदी, कहीं चूड़ी, कहीं कुछ।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ।
तो वहाँ पे ऐसा होता है कि जो उनके पुरखे हैं वो उनको सिखाते आते हैं और वो घर में रहते रहते ट्रेनिंग पा जाते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो मेरी उत्सुकता ये है कि आप लोगों ने ये काम कैसे सीखा, आपको कौन सिखाता है? थोड़ा सा कुछ पहले की याद हो कि पहली बार
पहले किया नहीं ऐसा बात है पहले हम यहाँ गंगा घाट के निवासी हैं नज़दीक में हमारा घर है।
कितनी दूर होगा करीब?
यहाँ से यहाँ से पा पाँच एक हज़ार एक हज़ार पाँच सौ मीटर या एक आठ सौ मीटर होगा।
पाँच सौ मीटर। कैसा पक्का घर है, कैसा है?
नहीं मड़ई में रहते हैं हम।
मड़ाई में, झोपड़ी
झोपड़ी है।
हाँ झोपड़ी में हाँ।
है। हाँ, तो वो पीएम आवास के लिए हाँ
पीएम आवास के लिए अभी तक कुछ नहीं हमको।
इतनी आवास योजनाएं आती हैं, थोड़ा पक्का निर्माण भी है क्या?
लेकिन पक्का प्रधान से बात किए हमारे यहाँ के कर्मचारी कुछ है कुछ उलट फेर कर देते हैं हमारा नहीं आता है दूसरे का आ जाता है।
आपने प्रधान से बात नहीं करी?
अभी तक हमारे पीछे पीछे वाले का आ गया हमारे गांव में हमारा अभी तक आवास कोई सुनवाई नहीं है।
घर पर भी जाके देख लेंगे इनके घर पे भी कुछ नहीं बस झोपड़ी ही लगी हुई है।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम बलराम वर्मा है।
बलराम, कितनी उम्र होगी? आप तो नौजवान लग रहे हैं, इंडियन आर्मी की आपने बढ़िया ये स्वेटर पहनी है।
स्वेटर पहने हैं उसमें तैयारी भी कर रहा है लड़का।
सर मैं इंडियन आर्मी का तैयारी करता हूँ।
आर्मी की तैयारी कर रहे हैं आप, तो अभी आप क्या करते हैं?
अभी सर वही फ़िलहाल भर्ती आ नहीं रही है दो साल से ये कोरोना की वजह से।
तो उसी की तैयारी में लग रहे थे।
ये भी लड़का साथ में इस पीपीए में काम करता है छोटा मोटा काम करके अपना मतलब पढ़ाई लिखाई देख रेख करता है।
क्या किससे जुड़ा काम करते हैं? मछली पकड़ते हैं?
नहीं नहीं ये पीपा मजदूरी मेहनत में।
कोई भी काम मिल जाता है कर लेते हैं।
अपना मेहनत हाँ ये
आर्मी की तैयारी कर रहे हैं आप?
हाँ सर।
आर्मी का तैयारी कर रहा है लड़का।
जब भर भर सर मैं दो हज़ार चौदह से मतलब मेरा मैंने मतलब मेरे साथ में था एक लड़का मेरे मुझसे एक क्लास आगे था उसको देखे थे मतलब मुझे पता नहीं था आर्मी क्या होता है उस समय और उसको देखे वो यूनिफॉर्म पहन के आया था दर्शन करने मैं उसको देखा उसको देखते ही मुझे भी जुनून हो गया।
कब से कर रहे हैं? किसने बताया ये थोड़ी? हम्म। हम्म। हम्म।
मैं भी देखने के लिए मैं भी दो हज़ार चौदह से तैयारी करना शुरू कर दिए। दो हज़ार चौदह में हाई स्कूल भी नहीं किया था तब भी तैयारी करना शुरू करी। और कई बार मैं रेस निकाला था एक बार दो हज़ार उन्नीस में हमारे साथ बहुत बड़ा वो धोखा किया गया स्कूल की तरफ़ से।
क्या धोखा हो गया?
सर मेरा जैसे मेरा डेट ऑफ़ बर्थ उस समय तो आधार कार्ड बना नहीं था तो मैं अपना मतलब ना सर और ये अपना जो डेट ऑफ़ बर्थ है मेरा आठ के मतलब आठ के मार्कशीट में अलग था हाई स्कूल मार्कशीट में अलग था। तो मैं वो सर को दिखाने गया तो बोले यहाँ कुछ नहीं होगा अब। मैं बहुत रिक्वेस्ट किया उनको मतलब उनके सामने रो भी रहा था कोई मतलब रहम नहीं हुआ।
हम्म।
सर क्योंकि हम छोटे कास्ट के थे इसलिए।
छोटे कास्ट के थे तो इससे कैसे अ,
सर अगर ये अन्य कास्ट होते तो हो जाता। हम लोग मतलब
कुछ ऐसे थे साथ के लोग जो दूसरे कास्ट के रहे हों उनका हो गया हो?
बहुत है सर बहुत हो गए हैं।
नहीं देखिए मैं ये तो एक हकीकत है कि यहाँ पे कास्ट को लेकर भी थोड़ा सा
अब मौके वारदात पे मुख्य अतिथि यही थे।
हाँ।
उस समय के क्लाइंट यही थे। अब इनका सुधार नहीं हो पाया उसके लिए अब वो उनके हाथ में था कि नहीं था ये तो वही समझ सकते हैं सर।
देखिए ये तो एक सच है कि इस देश में जाति के नाम पर अन्याय होता आया है, अभी भी होता है कई जगहों पे है ना?
हाँ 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 हाँ।
मैं ये समझ रहा हूँ कि आपको ऐसी क्या वजह लगी आपको ये क्यों महसूस हुआ कि आपकी कास्ट के कारण आ, आपका
ऐसा ऐसा हुआ सर क्योंकि मेरा कास्ट छोटा इसलिए नहीं बड़े बड़े कास्ट का हो जा रहा हम लोग का क्यों नहीं हुआ? हम भी तो है ना मनुष्य है ना मनुष्य का जीवन पाए हैं ना। फिर क्यों नहीं हम लोग के साथ इतना अन्याय क्यों हो रहा है? अगर उन लोग कर देते तो हम तो अप, अपना कर्म करके आए थे वहाँ पर बस यहाँ पर थोड़ा सा रह गया था। बस जन्मतिथि थोड़ा गड़बड़ था उसको आपको सही करना था वो नहीं किए उन लोग। और किए होते तो आज हम भी पेपर देते आर्मी का।
हम्म।
जब नहीं किए तो वहीं में टाइम भी नहीं था एक दिन का टाइम मिला था वहाँ आर्मी वाले कितना दिन टाइम देंगे एक ही दिन का मिला था गए थे हम वहाँ पर फ़िलहाल कुछ नहीं हुआ वहाँ पर।
ये लड़के का जीवन वहीं से मतलब स...
फिर भी मैं हार नहीं माना लगा हूँ फिर भी मैं हार नहीं
हाँ नहीं ये बहुत बढ़िया जज्बा है और हमारी शुभकामनाएं हैं आपके साथ है ना? चलिए अब वापस कहानी पे लौटते हैं। ये तो हमें आर्मी वाले मिल गए थे दिलचस्प इनकी ये हमें स्वेटर दिखी तो हमने कहा इनसे बात कर लेते हैं। आपने शुरुआत कहाँ से करी? किसने आपको सिखाया?
हमने ऐसा है सर यहाँ शिकारी आदमी है ठाकुर जात के ठाकुर हैं मछली पकड़ते पकड़ते यहाँ जब लाश डूबने का संख्या यहाँ होने लगा हमारे बचपना में तो स्वयं हम एक बार दस बारह दस साल के थे तो डूब रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो यही गाँव के पड़ोसी इन, इन, इनके बगल के माझी लोग हमें निकाले थे।
हम्म।
मैं मरने से स्वयं खुद खुद डूब रहे थे, उस समय तैरना नहीं जानते थे, लेकिन दो माझी मछली पकड़ रहे थे यहीं घाट पे, वो लोग हमें निकाले थे।
अच्छा, आप खुद खुद डूब अच्छा। हम्म।
हम थे और एक ब्राह्मण थे हमारे जोड़ीदार, दो लड़के डूब रहे थे। तो उसी दिन डूबने के बाद जीवन दान मिला हम लोगों को स्वयं। और उसके बाद अगले साल से मतलब उस साल में तो डर भय हो गया, अगले साल से हम लोग तैरना शुरू कर दिए नदी में।
हम्म।
सीखने की वजह से तैरते तैरते एकदम एक्सपीरियंस हो गया और बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस कर लिए हम लोग।
हम्म।
तो उसके साथ साथ ही मछली भी पकड़ने लगे। मछली पकड़ते पकड़ते और ये जब हादसा होने लगा डूबने का तो उसमें हम लोग हाथ भी बटाने लगे। हम लोगों को उसमें देश के आदमी, अपने ग्राम समाज के प्रधान वगैरह या फिर थाना क्षेत्र अपने चौकी वगैरह से आप चौकीदार मतलब दरोगा जी वगैरह हमको जानने लगे और हमको मेन मुखिया के रूप में कर दिए।
जानने लगे। हम्म।
अपने यहाँ पर कहीं भी कोई कोई कांड होता है, कोई डूबता है तो इनको संपर्क करते हैं इनसे।
हम्म।
तो एक तरीके से कहें कि थोड़ी सी हल्की भाषा में कहें तो गोताखोरों की गैंग है और आ, आप उस गैंग के लीडर हैं।
हम्म।
हैं?
ऐसा ही मान ले, हाँ ऐसा ही, हाँ हाँ।
ऐसा ही है, ठीक है। तो ये बताइए, जैसे कोई नया लड़का है, हमको कहे कि हमको भी गैंग में शामिल होना है, तो क्या उसको कुछ ट्रेनिंग वेनिंग देते हैं आप लोग?
हाँ हाँ। हाँ भाई अपना ये लड़का है तो अपने गांव का है तो उसके लिए ट्रेनिंग तो थोड़ा बहुत देना पड़ेगा और कोई बाहरी आ जाएगा तो उसके लिए तो प्रयास ज़्यादा करना पड़ेगा, उसको सब कुछ सिखाना पड़ेगा।
हाँ। हम्म।
और ये लोग हैं तो देखते देखते साथ में रहते रहते अभ्यास पड़ गया है थोड़ा बहुत।
हम्म।
ये लोग अपने मतलब ज़्यादा नहीं बताना पड़ता है, जहाँ समझता हूँ कि यहाँ इनको अनुभव नहीं होगा वहीं बताना पड़ता है।
चलिए थोड़ा सा दूसरे लोगों से और बात करते हैं, उनके बारे में जानते हैं, फिर आप लोगों की जो भी समस्याएं हैं, क्या मुद्दे हैं, वो भी बात करेंगे।
ठीक।
आपसे बात कर, आपका नाम क्या है?
हमारा जोखूराम हरिजन है सर।
अच्छा, जोकूराम हरिजन।
हम्म।
अच्छा, तो क्या कब से आप कर रहे हैं काम?
हम काम यही कर रहे हैं सर, मैं जब से जानने के लायक हूँ, अपने उठाने को तब से मैं यही काम करता हूँ, बालू का काम करता हूँ, लेबराना करता हूँ, यही सब मैं काम करता हूँ सर।
हम्म। बालू का क्या काम होता है, थोड़ा हमको समझाइए। जैसे हम
बालू का काम यह है सर, नाव उस पार से नाव लेके आएंगे इस पार, इस पार से ट्रैक्टर लाद के जाएगा तो वही हम लोगों को मिलता है।
हम्म हम्म। अच्छा, तो बालू वहां से लाद के खुदाई उदाई भी करते हैं आप लोग ही?
हाँ। हाँ, खुदाई भी, चाहे खुदाई भी करो चाहे खुदाई होता ही है सर।
ये भी एक कमाई का जरिया है।
हाँ।
कितना करीब मिल जाता है बालू का?
मिल जाता है दिन भर में दो सौ तीन सौ ऐसा मिल जाता है सर।
चार बजे से निकलेंगे इन लोग।
सुबह चार बजे भोर से निकलेंगे सर और तीन बजे चार बजे आएंगे।
हम्म। सुबह चार बजे तो कितना पैसा पैसा कितना बताया आपने?
तीन चार सौ मिल जाता है।
तीन चार सौ रुपये सुबह तीन बजे से शाम तक का।
हम्म। हम्म। हाँ।
और और ये तो कोई रोज का काम तो मुझे लग नहीं रहा होगा।
नहीं, रोज़ रोज़ के नहीं है सर।
कब कोई सीजन होता है इसका, क्या होता है?
हाँ सीजन भी होता है सर।
सीजन होता है लेकिन मेन इसका ठेका
जी सर टेंडर होता
एक मिनट इस पे बताइए।
होएगा।
हाँ,
टेंडर के लिए बोलिए ना टेंडर।
इसका इसका टेंडर होएगा तभी काम होएगा। अगर ऐसे खुदाई करके लाते हैं तो ये तो हम लोग फंस जाएंगे फालतू में, अवैध हो जाएगा।
अवैध हो जाएगा ये तो। हाँ।
टेंडर रहता है तो वहाँ हम लोग काम करने जाते हैं, चाहे अपना अपने घाट पे हो या किसी अन्य घाट पे।
हम्म।
वहाँ हम लोग काम करने के लिए दस दस किलोमीटर पंद्रह पंद्रह किलोमीटर चले जाते हैं।
और रोज का जैसे फिक्स वो फिक्स नहीं है, तो क्या क्या काम है?
फिक्स नहीं है, फिक्स नहीं, फिक्स नहीं है सर।
आप लोग किससे आश्वासित रहते हैं कि भैया ये हम लोग कर रहे हैं, कम से कम इसका रोज का खर्चा पानी आता रहेगा?
अब ऐसा है सर, अब हम लोग आते हैं तो कोई आदमी मिल जाता है कि चलो हमारा ये काम करना है, तो हम लोग चले जाते हैं काम करने के लिए, आशा लगाए रहते हैं। यही सर हमारा लोग का वो है बस।
हम्म।
हम्म।
नहीं, घर में रोजमर्रा का राशन पानी ये सब कहाँ से आता है? इसका मुख्य आय का स्रोत क्या है?
मुख्य आश्रय क्या है कि कोई हम लोग मेहनत मजदूरी करके रख लेते हैं, जैसे आप किसी के यहाँ में काट नोच कर औरत या हम या सब लोग काट पीट के रख लेते हैं, और कहीं मिस्त्री के संग घर जो बनाते हैं उसके साथ में चले जाते हैं तो उसको लेबराना मिल जाता है कभी काल के लिए, तो ऐसा होता है सर।
हम्म। हम्म।
अपना जीवन उपाय करते हैं।
अपना जीवन उपाय करते हैं सर।
तो कैसे ना कैसे करके।
कहाँ कैसे न कैसे कभी भूखा सो जाते हैं सर, क्या करेगा, जब नहीं मिलेगा तो भूखा सोना पड़ेगा।
हम्म। आपके बच्चे हैं, शादी हो गई है?
नहीं, शादी नहीं हुआ है सर।
अच्छा, तो अभी आप अकेले हैं?
हाँ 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 भाई अकेले हैं। हमारे छः बच, चार बच्चे हैं, दो बेटी है, छः हैं।
तो अभी तो बोला शादी नहीं हुई।
अभी शादी बोल रहे हैं नहीं आ रही
नहीं हमारा नहीं, और नहीं
हाँ।
ऐसा लड़के के लिए अच्छा।
हम ल,
अरे नहीं नहीं, आपका हम
आपके लिए।
नहीं हमारा शादी हम हमारा तो हो गया।
पूछ रहे थे, आपकी शादी हो गया है वो तो स्वाभाविक है, लेकिन हमने सोचा पूछ लें, किसी किसी का मन नहीं होता है शादी करने का।
नहीं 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 हमारा शादी हो गया है।
हाँ।
हमारे पास छः बच्चे हैं, चार लड़के हैं, दो लड़की हैं सर।
हाँ। तो उनकी फिर पढ़ाई लिखाई
अब पढ़ाई लिखाई कहाँ चले, वही सरकारी में लिखाते हैं, वही वही पढ़ाई लिखाई उतना चल रही है।
कैसा पढ़ाई होता है सरकारी स्कूल में?
अब कौन सा एक से पढ़ाई होता है सर।
हम्म।
हाँ वही पढ़ाई जो पढ़ाई पढ़ाई होता है वही पढ़ते हैं।
क्या लगता है क्या करेंगे आगे जाके लोग? कुछ ऐसे भविष्य की चिंता रहती ना माता पिता?
अब भविष्य के लिए जब कमाई नहीं है सर तो भविष्य क्या करेंगे बताइए आप। कोई रोज़गार नहीं है, कोई वो नहीं है, तो क्या करेंगे हम लोग। अपना जीवन उपाय या लड़का के दिला के जीवन उपाय करना ही चाहिए ना, कुछ न कुछ तो करेंगे।
हम्म।
नहीं नहीं मैं पूरा पेट खा रहा हूँ तो, तो, तो आधा पेट तो खिलाऊँ।
हम्म। आप इस काम में कैसे आए? आपके पिताजी क्या करते थे?
हमारे पिताजी तो ईंटा पाथते थे, तो हमारे पिताजी जब ईंटा पाथते थे तो हमारे पिताजी इस समय हैं नहीं, गुजर गए हैं, पंद्रह सोलह साल हो गए हैं।
हम्म। हम्म।
और इसमें जैसे अभी आदमी जुटे, आदमी कमी पड़ा ठेकेदार लोग को, तो आदमी लेके आते हैं, चलो भैया ये काम करना है, इतना मजदूरी देंगे, वही हम लोग करते हैं।
हम्म। अच्छा, चलिए और भी लोगों से बात करते हैं।
हम्म।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम राकेश कुमार है।
राकेश जी, आप कब से कर रहे हैं, क्या काम करते हैं, पहले थोड़ा बताइए।
हम तो ये हमारा घर Sitamarhi नारे पार है और ये गोताखोरी के काम के लिए बाबू साहब साथ में रहते हैं।
हम्म। जी।
हाँ और ये बालू वगैरह का काम ठेका पटीका रहता है तो कर लेते हैं, नहीं तो मजदूरी कर लेते हैं जाके ऊपरी।
अच्छा, ये मतलब एक बैकअप तरीके से एक पीछे रखा है कि यार कुछ नहीं होगा तो ये कर लेंगे, बाकी मजदूरी करते हैं
जी जी जी
मजदूरी
ज़्यादातर लोग।
जी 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 सर।
मतलब जैसे सब आपस के आदमी हैं
जो आगे मिल जाता है सर।
हाँ।
तो इनको पता चला कि फलाने जगह काम चल रहा है तो हमको बोल दिया तो यहाँ चार आदमी की ज़रूरत है, चलो दो तीन जन चल, चार जन चले गए वहाँ काम कर लेंगे। हमारे कहीं दूसरे जगह पे हमको काम मिला तो दो चार जन को लेके हम चले जाते हैं, ऐसा है।
ऐसा।
और बाकी लोग आपके परिवारों में क्या करते हैं? और भाई होंगे, कुछ और लोग होंगे ना तो हाँ।
सब ऐसे ही धंधा बिजनेस कर रहे हैं अपना जो कुछ कर रहे हैं।
जिसको जैसा रुचि है।
रुचि है जिसका हाँ जी।
हम्म, जिसको जैसा रुचि है। हम्म। क्या क्या नज़र आ रहा है, मतलब कुछ दिक्कतें होती होंगी हैं?
दिक्कतें तो बहुत होती भाई जो बहुत दिक्कतें होती हैं।
हम्म?
अब नहीं।
इनका भी आवास वावास कुछ नहीं।
आवास आवास किसी का नहीं है। एक तो आवास की दिक्कत है, आपने बताया जैसे आप नौकरी के लिए, और कोई नौजवान हैं जो और किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हो अभी इस काम में हो? आप ही हैं, आपके साथ और कोई तैयारी कर रहा है?
हाँ सर, बहुत लड़के हमारे साथ।
हम्म।
हाँ सर।
मतलब आपके ही समुदाय के हैं, जैसे आपने कास्ट पे जोर दिया ना दोस्त, तो
हाँ आपके समुदाय में कौन सा मतलब आपके अकेला है लड़का?
नहीं, मैं अकेला हूँ अपने यहाँ से।
अभी अकेले हैं।
हाँ सर।
हाँ।
लेकिन मेहनती है, बहुत अच्छा लड़का है।
हम्म।
हाँ।
निकाल लोगे, लगे रहो।
लगे हैं सर।
हाँ, लगे हुए हो। क्या जैसे एक बात बताओ यार, सरकार क्या कर रही है कि थोड़ा सा जीवन आसान हो जाए, मेहनत तो इतनी चली रही है, थोड़ा
सरकार भर्ती दे, हम लोग अपना काम करेंगे, वो भर्ती निकाले बस।
भर्ती निकाले।
हाँ, हम लोग अपने का हम अपना काम करेंगे, वो अपना काम करें।
हम्म।
हम लोग को भर्ती दे, हम लोग अपना काम कर लेंगे सर।
अभी जैसे इतना पूरे राज्य में सुनने को आता है बेरोजगारी की समस्या, भर्ती, पेपर लीक, ये सब कुछ सुनाई देता है यहाँ पे?
बहुत से लोग ये सब छोड़ के चले गए कमाने बाहर। हम लोग का जिद है, लगे हुए हैं, अब नहीं भर्ती तो आएगी ही।
कहाँ बाहर चले गए हैं?
अरे कमाने चले गए, हरियाणा चले गए, दिल्ली, बम्बई, यहाँ यहाँ चले गए सब।
मजदूरी करते होंगे। हाँ?
हाँ सर।
हाँ मजदूरी।
अच्छे अच्छे पढ़ लिख करके छोटी छोटी नौकरी कर रहे हैं सर।
लेकिन हाँ।
अच्छे अच्छे पढ़े लिखे दस हज़ार बारह हज़ार की नौकरी पर हैं इस समय।
हम्म।
बहुत लोग ऐसे हैं कि छोटा सुपरवाइज़र के रूप में पढ़ा लिखा ग्रेजुएशन आदमी छोटा एक सुपरवाइज़र के रूप में नौकरी कर रहा है बारह चौदह हज़ार में।
हम्म। आ, आ,
सरकार से हमारी यही विनती है कि वो वैकेंसी निकाले, हम लोग अपना काम कर रहे हैं।
हम्म।
वो हम लोग को नौकरी मतलब वैकेंसी निकालेगा, हम लोग खुद ले छीन लेंगे उनसे।
और दूसरी जैसे कुछ लोग ये कहते हैं जो सरकार को डिफेंड करते हैं कि नौकरी का मतलब सिर्फ सरकारी नौकरी नहीं होता है, और दूसरी रोज़गार भी हैं और दूसरी चीज़ें हैं, तो आप
और जो हाँ जैसे ये तो भाई
हाँ सर, अब जब तक है तब तक देख रहे हैं, अगर नहीं होगा तो फिर दूसरे ही काम करना पड़ेगा।
प्राइवेट तरफ देखा है कुछ आपने?
प्राइवेट प्राइवेट में गया था एक बार तो वहाँ मतलब भर्ती जब नहीं आ रही थी तभी गया था।
हाँ।
उसके बाद फिर वहाँ से आए, बस इसी भर्ती की वजह से रुके हुए हैं कि भर्ती आएगी आएगी।
हम्म।
बस।
मतलब इनका दिलचस्पी इस पर भर्ती के ऊपर निर्भर है। इनको ऐसा लगता है कि हम उसमें सिलेक्ट हो जाएंगे। और लड़का जो बताया अभी ना कि वो जन्म तिथि की वजह से इसका रुक गया ना, बाकी इसका इस लड़के का सब चीज़ पास हो गया था और जन्म तिथि की वजह से इसका कैंसिल हो गया।
हम्म।
यही स्कूल लोकुस इंटरमीडिएट कॉलेज है, वही उसी में उसी में थे हम।
हम्म।
हम्म, तुमको ऐसा लगता है कि कास्ट की वजह से हुआ है?
हाँ सर, हंड्रेड परसेंट सर लगता है, हंड्रेड पर हाँ सर।
अच्छा, ये हंड्रेड परसेंट क्यों? और और भी चीज़ें झेलनी पड़ी हैं क्या तुम्हें इसकी वजह से, ऐसा कभी लगा हो?
नहीं सर नहीं।
हाँ, बस इसी एक इसी एक वजह से तुम्हें लगता है।
हाँ हाँ सर, इसी वजह लगा कि मैं भी कोई मतलब दूसरा कास्ट होता तो तुरंत हो जाता, कोई रोक टोक नहीं होता फिर। और बस यही मैं हाँ सर।
दूसरे कास्ट के लोगों के साथ अलग बर्ताव देखते हो तुम, कैसे? जैसे कुछ उदाहरण से समझा सकते हो?
उदाहरण से क्या, जैसे सर, जैसे हम हो गए, हम गए उनके पास, इतना रिक्वेस्ट किए, उनके रोने लगे हम लोग, मेरे भैया भी तो भी रोने लगे, मगर कोई रहम नहीं। अगर वही अगर उनके कास्ट होते, अगर आगे होते ना, तो तुरंत हो जाता काम, तब वो खुद दौड़ के कराते।
हम्म, क्यों आप लोगों को इनकी बातों में दम नज़र आ रहा है, ये इनका जो कहना है?
अब इनके कहने के हिसाब से तो लड़का जो बोल रहा है अपने इसके इसके दिल पे कुछ छू रहा है तब तो ऐसा बोल रहा है।
हम्म।
तो इसमें दम तो अगर समझिए तो दम है, अगर नहीं समझिए तो नहीं दम है।
अच्छा,
हाँ,
समझने के ऊपर है। अच्छा, आपके ग्रुप में
हर एक आदमी का सुझाव अलग अलग, सोच समझदारी अलग अलग है। अब जैसे इनके दिमाग में दिल में छू लिया कि ऐसा कास्ट की वजह से हुआ है, अब उसका
कई अर्थ हो सकता है।
आपको क्या लगता है चाचा, आपने इतनी दुनिया देखी है तो आपने किस किस तरह की चीज़ों का सामना किया है?
उसका परिणाम। हाँ, हम तो ऐसा है पढ़ने लिखने में थोड़ा, हमारे पिताजी जब थे तो हमको पढ़ाने की चेष्टा रखते थे। हमारे पिताजी तन्हा थे, अकेला, और बाहर रहते थे मुंबई में।
हम्म। हम्म।
और मैं मुझे पढ़ाने की कोशिश किए, लेकिन हमारे घर पे गार्जियन न होने के कारण हमको पढ़ाने की सीख ज़्यादा नहीं मिल सकी। हम आठवीं क्लास तक पढ़े हैं इसी लवकुश इंटरमीडिएट कॉलेज में,
हम्म।
कक्षा आठवीं तक हम पढ़े हुए हैं।
आपके ग्रुप में सबसे नौजवान कौन है, सबसे यंग कौन है? ये क्या नाम है आपका?
ये है।
लथेरन।
कब से, कब ज्वाइन किया आपने, कब से कर रहे हैं काम?
अरे काम तो ऐसे बच्चा था, ऐसे ही काम कर रहा था, ये भी बंद हो गया।
हाँ,
हम लोग किधर जाएंगे गरीब आदमी?
क्या बंद हो गया?
बस यही मछली मछली बालू वालू हमको लोग किधर जाएंगे?
हम्म।
इधर कचुआ समझ बना दिया गंगा में, हम लोग मछली नहीं मारेंगे जिएंगे कैसे? बस यही छोटा पेट है साला, ये भी मार के निकाल दिया, रोक लगा दिया।
मछली मारने पर रोक लगा दी है।
किधर जाएंगे गरीब आदमी? उसके बाद कोई काम नहीं, खेत न बारी न घर न
कब से लगी है ये?
ये अभी तीन महीने हो गया, अढ़ाई अढ़ाई
दुआर,
तीन महीने से।
तीन महीने हो।
नहीं घर है नहीं दुआर है नहीं रहने का ठिकाना, सारे ganga kinare ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। ज़िंदगी भर यही गुलामी करा Sitamarhi में। मछली भी बंद हो गया, हम लोग खाएंगे किधर, जाएंगे किधर? न घर है न दुआर है, सारा गंगा में बसना है।
हम्म।
यही काम है सर।
पढ़ाई लिखाई नौकरी,
पढ़ाई लिखाई क्या करेंगे, बस थोड़ा हल्का फुल्का, घर में कोई नहीं अकेला, क्या काम करेंगे हम लोग, क्या पढ़े लिखेंगे?
पढ़ाई लिखाई जब कोई रोज़गार नहीं है तो पढ़ाई लिखाई,
खाने का मर रहे तो पढ़ेंगे हम कैसे?
जैसे ये भाई आर्मी की तैयारी कर रहा है कुछ और, तो आपने कुछ ऐसा सोचा?
जब पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाया तो आगे सोचेगा क्या।
सोचा नहीं मास कुछ नहीं, जब पढ़ाई लिखाई कर ही नहीं पाया तो उसके बाद क्या सोचेंगे आगे? बस यही मछली सोचा है, बस यही पढ़ रहा बालू सोचा है वो भी बंद है, मछली भी बंद है, केचुआ फौज बना दी, हम लोग किधर जाएंगे उसके बाद? कोई रास्ता नहीं है।
अब पूरा गंगा पूरा gotakhor लगा सकते हैं, पूरी कहीं भी डुबा दो, जो कहो तो निकाल सकता हूँ।
हम्म।
वो के मान लो कोई नहीं, बस मछली मारो वो भी बंद हो गया, किधर जाएँगे हम लोग? कोई रास्ता दिखाओ दो पैसा कमाने के लिए, खाने के लिए।
जी तो हमने जैसे आप लोगों की कहानी जानी, अब चुनाव आ रहा है चाचा है तो बहुत लोग सरकार से आस लगाए रहते हैं।
हम्म हम्म।
आप लोगों को क्या लगता है सरकार बदलने से कुछ फ़र्क पड़ता है? आप लोग किस तरह देखते हैं चुनाव को?
ऐसा है सर जी कि सरकार बदलने से हम तो अपने जानकारी में आज दो पंचवर्षीय हो गया मोदी जी को आए कि तीन पंचवर्षीय हो गया, दो पंचवर्षीय हो गया शायद, दूसरी पंचवर्षीय चल चल रही है।
हम्म। मोदी जी की दूसरी पंचवर्षीय चल रही है। पर हाँ। हम्म।
उसके पहले जो था तब भी हम ऐसे थे, आज भी हम ऐसे ही हैं।
हम्म।
हम किस सरकार पर भरोसा करें? सरकार अभी सरकार के हिसाब से तो मोदी योगी बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं और उसमें भी आ, अपने साथी लोग को जो मिल रहा है, अनुदान मिल रहा है उनके तरफ़ से, इतना आवास, इतना सब कुछ मिला, लेकिन हमारे लिए अभी तक हम जात के ठाकुर हैं और जबकि उनके लाइट में उनके ये है कि कोई कच्चा खपरैल में नहीं रहेगा।
हम्म। हम्म।
हाँ और अभी तक हमारा आवास नहीं बना।
हम्म। क्या
तो ऐसे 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 आदमी की सोच बदलते रहती है। क्या?
क्यों आपको बढ़िया लग रहा है मोदी योगी की जैसे आपने तारीफ़ करी ना, क्या पिछली सरकारों से क्या अलग है यहाँ पे?
क्यों? हाँ तारी यहाँ पे अलग है कि महँगाई ज़रूर दिखाई दे रहा है, महँगा, महँगाई के साथ साथ जितना सुरक्षा व्यवस्था दिए हैं।
सुरक्षा व्यवस्था कैसी?
हाँ सुरक्षा व्यवस्था जैसे जैसे सबसे ज़्यादा अनुदान हुआ इस आवास का। हमको भले नहीं मिला है, लेकिन हाँ आवास ज़्यादा मिल रहा है।
आपको भले नहीं मिला लेकिन आपको ऐसा लगता है कि आवास ज़्यादा मिल रहा है लोगों को।
ज़्यादा आ रहा है।
घर घर में जो कुटिया में एक एक घर में दो दो आवास बना है, तीन तीन आवास बना है, फिर भी हमको नहीं मिला, हमको कोई परेशानी नहीं, हम मड़ई में गुजारा कर रहे हैं आज भी।
क्या सब लोगों को ऐसा लगता है कि ये ऐसा हो रहा है, खूब आवास मिल रहे हैं,
हाँ
नहीं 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 सही
काम बढ़िया हो रहा है
ये बात
बात सही है।
सरकार?
सर है सही है।
सही है, सब लोगों को यही लगता है, हैं?
हाँ सही है सर। हाँ।
इतना कोरोना काल चला है, लेकिन अपने पब्लिक सिटी में बहुत समर्थन है इन लोगों का, हमारे नेता लोग जो अभी वर्तमान में है, शायद हमको लगता है कि ये लोग नहीं होते तो कितनी जानें न्यौछावर हो जाती।
हम्म। कौन? मोदी योगी।
हाँ।
हमारे Bhadohi क्षेत्र में ऐसा कुछ नहीं हुआ उथा में। कोरोना में ऐसा कोई नहीं हुआ Bhadohi क्षेत्र में।
और आप लोगों को लगता है कि ऐसा नेतृत्व के कारण है।
हम्म।
कितने लोगों की लेकिन हम देख रहे हैं कि जान गई, अस्पतालों में ऑक्सीजन की किल्लत थी, स्वास्थ्य व्यवस्था पे बहुत सवाल उठे।
और जहाँ सौ है।
सवाल तो उठता है, देखिए सर जी, आ, आप ये एक बात सोचिए कि एक परिवार चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, एक गार्जियन अपने पूरे फैमिली को कवर नहीं कर सकता है।
हम्म।
कितना भी बड़ा आदमी हो, अपने फैमिली को कवर पूरा नहीं कर सकता है। ये तो पूरे देश को कवर कर रहे हैं। एक दिन या एक घंटे या चौबीस घंटे या बारह घंटे में नहीं कुछ हो पाता है, इतना छोटा मोटा कार्य चीज़।
हम्म।
तो इतना तो हर आदमी को सोचना चाहिए।
तो आपको ऐसा लगता है कि काम का भार बहुत ज़्यादा था इसलिए अच्छे से संभाल नहीं पाए?
हाँ।
हाँ। चलिए ये बताइए कि क्या कर दे सरकार आप लोगों के लिए जिससे थोड़ा जीवन आसान हो जाए? एक तो आवास की आपने बात बताई।
जैसे आवास की हुई बात हुई और कोई हम हम लोग जैसे यहाँ पे गंगा घाट गंगा घाट पे गोताखोरी का काम कर रहे हैं, हम लोगों को यहाँ कुछ ऐसा कर दे गवर्नमेंट दस पाँच दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपया वेतन मिलने लगे, हम लोग यहाँ का हमेशा ये रक्षा करने के लिए हो जाएँ कि कोई यहाँ पे एक्सीडेंट वगैरह गंगा जी में ना होने पावें, ऐसा कुछ व्यवस्था कर दे, या फिर और यहाँ का छोड़ करके कहीं और कुछ फैसिलिटी हमको दे दे कि हमारा जीवन परिवार सुखी से दो रोटी खा संतुष्ट रहे।
तुम बताओ, तुम नौजवान हो, क्या क्या चाहिए सरकार से, क्या करे सरकार?
सरकार ये करे कि सब मतलब जैसे सबके दे सबको देख रही है वैसे हम लोग को हम लोग के ऊपर भी ध्यान दे।
हम्म। हम्म।
सरकार से यही विनती है। सरकार किसी की भी हो उससे दिक्कत नहीं सर।
हम्म।
ये सरकार भी अच्छा है। ये सरकार मोदी जी जैसा कोई इंसान ही नहीं है।
मोदी जी अच्छे लगते हैं?
अच्छे लगते हैं।
क्या अच्छा लगता है उनमें?
मोदी जी का मतलब अभी जो पाकिस्तान के लिए हुआ अभिनंदन, अगर इस उनके जगह दूसरा कोई सरकार होता तो अभिनंदन क्या है वापस आते, कभी नहीं आते। ये मोदी जी के खौफ से चले आए।
अच्छा, मतलब बॉर्डर पे खूब मुस्तैदी है, हैं?
हाँ सर।
और लोग ये बताओ, मोदी सरकार के जो विरोधी हैं वो ये सवाल उठाते हैं कि चीन अंदर घुसा आ रहा है, हैं? सुना है, खबरें सुनी हैं ऐसी?
नहीं सर, ऐसा तो कोई नहीं।
ऐसा कुछ नहीं?
नहीं।
अच्छा। हम्म। चलिए।
अभी राम मंदिर के ऊपर देखिए मोदी जी ऐसे काम कर दिए जैसे दूध में से मक्खी निकाल के फेंक दिए।
हाँ। कैसे ये क्या, किस मक्खी को निकाल, मैं समझा नहीं थोड़ा सा ये वाला।
राम मंदिर के ऊपर। ये राम मंदिर के ऊपर इस, इसके पहले कितना विवाद हुआ, कितनी जान गई, हाँ, और राम मंदिर का कार्य कभी पूरा नहीं हुआ, हाँ, और इसमें कितनी जाने गई, कितनी दुश्मनी हुई, कितनी एक गोली भी नहीं दगी होगी सरकारी खजाने से, और राम मंदिर का काम
हम्म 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 हम्म।
निर्लय हो गया।
तो आपको लगता है मोदी जी ने किया है ये?
निर्लय हो गया।
तो बता रहे सुप्रीम कोर्ट से हुआ है।
अरे सुप्रीम कोर्ट से हुआ है, लेकिन उस उन, उनमें मोदी योगी का सहयोग है।
सहयोग है।
हाँ, उनकी मांगे हैं, उनको रास्ता बताया गया है।
अच्छा। हम्म। चलिए, राम 370 यहाँ के लिए मुद्दा कैसे है?
तीन सौ सत्तर हटा दिए वहाँ से। क्यों? अपने इंडिया और पाकिस्तान का बात है ना, यहाँ का मुद्दा नहीं है, पर्सनली मुद्दा नहीं है, अपने देश देश का मुद्दा है।
हाँ। देश का मुद्दा है।
हाँ, हम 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 लोग भी देश के नागरिक हैं ना।
370 हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, मैं तो ये समझ रहा हूँ कि जैसे 370, अभी कोई पूछेगा कि 370 बदलने से आपके जीवन पे क्या असर पड़ा, क्या अच्छा हो गया?
हाँ। अच्छा ये हो गया कि वहाँ 370 को लेकर के कितने बॉर्डर पे जवान शहीद होते थे, किसके परिवार थे वो लोग?
हम्म।
कहीं अगर परिवार बॉर्डर पे शहीद होता है, ब्राह्मण हो, ठाकुर हो या वैश्य शूद्र कोई भी हो, शहीद तो अपने अपने घर का ही होता है ना।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा ना हो तो अच्छा है ना, इसलिए अच्छा है 370 हट गया तो।
370, राम मंदिर, सेना की मजबूती है,
हम्म।
हाँ सर।
और और भी कुछ नहीं?
और और ऐसे ऐसे
हम ये समझना चाह रहे हैं कि ज़मीन पे किस किस वजहों से सरकार की इमेज अच्छी बनती है, है ना?
सरकार की इमेज मतलब जो अपने देश को, अपने प्रांत को संभाल सुसज्जित सजा के रखे, वही सरकार अच्छी है।
हम्म। हम्म। चलिए अब बातचीत खत्म करें। किसी और को कुछ और कहना है?
नहीं ओके
कुछ बचा हो तो है, कुछ हमसे छूट गया हो?
नहीं नहीं।
चलिए ठीक है, सबकी बात आ गई है। ये हम ये बातचीत आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पूरी बातचीत में Jerry मेरे साथ थे कैमरे के पीछे। जो भी प्रतिक्रिया है इनकी बात को लेकर, इन्होंने जो बताया उसको लेकर आप हमें बताइए, और ये भी बताइए और क्या सुधार किया जा सकता है और क्या देखें समझें हम। देखते रहिए Lallantop UP. शुक्रिया।